केजरीवाल और mahua moitra के बीच इस समय जबरदस्त टक्कर चल रही है, एक दूसरे से आगे बढ़ने की होड़ लगी हुई है। और इस वीडियो को देखकर आप कह सकते हैं कि mahua moitra दरअसल लेडी केजरीवाल है, या फिर इसे पलट दीजिए, केजरीवाल दरअसल मेल mahua moitra है। लेकिन आपको इस बात को समझने के लिए ना दोस्तों एक कहानी सुननी पड़ेगी, और वो कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है। ज्यादातर लोगों ने नहीं सुना होगा, कुछ लोगों ने हो सकता है सुना होगा, लेकिन पहले आप कहानी सुनिए। कहानी यह है दोस्तों कि एक बालक जिद्दी था और उसने एक बार जिद पकड़ ली कि उसे छिपकली खानी है। लोगों ने बड़ा समझाया कि भाई छिपकली क्यों खाओगे, छिपकली भी कोई खाने की चीज है, लेकिन वो जिद में पड़ गया। फिर लोगों ने सोचा कि क्या किया जाए, बच्चा है। फिर उन लोगों में से किसी को याद आई कि एक गुरुजी हैं जो बच्चे का, और उनके बारे में बड़ी प्रसिद्धि है कि वो लोगों की जिद को तुड़वा देते हैं। तो बुलाया गया उनको कि भाई गुरुजी को ही बुलाया जाए। गुरुजी आए, बच्चे को समझाया, लेकिन बच्चा तो माना नहीं, बोला नहीं जी गुरुजी मैं तो छिपकली ही खाऊंगा। फिर गुरुजी ने लोगों को कहा कि ठीक है छिपकली मंगवाओ। छिपकली मंगवाई गई, थाली में परोस दिया, बोला खा ले बेटा। अब वो फिर से जिद में पड़ गया, बोला नहीं पहले इसको तलवाओ तब खाऊंगा। अब गुरुजी फिर परेशान, ये तो बड़ा विचित्र जिद्दी है। तो फिर कहा उन्होंने कि भाई जा तल के ले आ। छिपकली को तलवाया गया। अब उसे फिर उसके सामने कहा अब तू इसे खा ले, अब कुछ मत बोलना। बोला नहीं। फिर वो रोने लगा, रोने लगा और दहाड़े मार मार कर रोने लगा। बोला नहीं मैं तो आधा ही खाऊंगा, पूरा नहीं खाऊंगा। अब गुरुजी क्या करें, अब गुरुजी की भी तो अपनी प्रसिद्धि थी कि वो जिद तुड़वाते हैं, बच्चा है ये तो कुछ तो करना पड़ेगा। बोले कोई बात नहीं, इसमें क्या आधी कर दे इसे छिपकली को। अब जैसे ही वो आधी हुई, बोला उन्होंने कि तू खा अब इसे, तो फिर वो चीखने लगा, रोने लगा। बोला पहले आप खाओ फिर मैं खाऊंगा, आधी आधी क्यों करवाया हमने। तो अब गुरुजी परेशान हैरान, लोग भी देख रहे थे। अब गुरुजी क्या करें, तो गुरुजी ने अपनी आंखें बंद की, कान बंद किया, नाक बंद किया और किसी तरीके से आधी छिपकली खा गए। अब जैसे ही गुरुजी ने आधी छिपकली खाई, वो बच्चा फिर से दहाड़े मारकर रोने लगा। बोला आपने तो वो खा लिया जो मुझे खानी थी।
अब गुरुजी ने समझ गए कि ये दूसरी भी आधी खिलवाएगा। तुरंत अपनी धोती पकड़ी और बिना कुछ कहे वहां से भागने में ही उन्होंने भलाई समझी। तो ये कहानी जिद्दी बालक की है दोस्तों। अब इस कहानी में आपको बहुत सारी चीजें मिलेंगी जब मैं आपको केजरीवाल और mahua moitra की कहानी सुनाऊंगा, और आपको यह भी समझ में आएगा कि mahua moitra और केजरीवाल की हालत उस जिद्दी बालक की तरह क्यों है, वो कर क्या रहे, वो कौन सी बातें कर रहे हैं जिससे इस देश की जनता और सिस्टम उन दोनों की हालत गुरुजी की तरह हो गई है। आज मैं इसे ही डिकोड करूंगा। साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। आज मैं आपको दो नेताओं की कहानी एक साथ सुनाऊंगा। एक तो अपने सरजी गुरुजी Arvind Kejriwal और दूसरी mahua moitra. और आपको पता चलेगा कि कैसे इन दोनों के सामने ये दोनों जिद्दी बालक बने हुए और कैसे जनता और पूरा सिस्टम गुरुजी की तरह पीड़ित बन गए। अब आप एक एक करके पहले कहानी को देखिए और समझिए। हर साल की तरह दोस्तों दिल्ली की हवा जहरीली हो चुकी है। दिल्ली वालों का जीना बिल्कुल दूभर हो चुका है। और आंकड़े आपको दिखा देता हूं, फिर आपको सारी चीजें समझ में आएगी। System of air quality and weather forecasting and research यानी सफर के अनुसार 29 अक्टूबर यानी कल सुबह दिल्ली का औसतन वायु गुणवत्ता सूचकांक 309 रिकॉर्ड किया गया, जो कि बहुत ही खराब कैटेगरी में आता है। जबकि जहांगीरपुरी इलाके में दोस्तों ये AQI सुबह 8 बजे 566 रिकॉर्ड किया गया है। इसका मतलब यह है कि दिल्ली की हवा बहुत खराब है। बच्चों और बुजुर्गों को सांस लेने में तकलीफ हो रही है, लोगों को आंखों में जलन की शिकायत हो रही है। और खराब हवा का मतलब क्या है, बड़े ध्यान से इस बात को भी समझिए। 0 से 50 के बीच AQI होता है तो वो अच्छा होता है। 51 से 100 के बीच संतोषजनक माना जाता है। 101 से 200 के बीच मध्यम माना जाता है। 201 एक से 300 के बीच खराब और 301 से 400 के बीच बहुत खराब और 401 से 500 के बीच AQI गंभीर माना जाता है। और मैंने आपको जहांगीरपुरी इलाके का कितना बताया, 566 बताया दोस्तों, 566।
आप समझ रहे हैं? और इसमें तो स्टेज फोर अगर लग जाए तो क्या होगा? स्टेज थ्री में ही सारी एक्टिविटी बंद हो जाती है, कंस्ट्रक्शन, डिमोलिशन, इंडस्ट्रियां बंद हो जाती हैं, ईंधन वाली, बहुत सारी रुकावटें। तो अभी तो एक इलाके में आया है, तो कुल मिलाकर होगा क्या दिल्ली का हाल, आप इस बात को समझने का प्रयास कीजिए। लेकिन दिल्ली का हाल तो दोस्तों शुरू से ही ऐसा रहा। दिल्ली में स्थितियां ये जो प्रदूषण की है ना, कभी अच्छी नहीं रही। अब केजरीवाल जी आते हैं सीन में। अब केजरीवाल जी ने कहा कि मैं तो प्रदूषण ठीक कर दूंगा, लेकिन उन्होंने उस बच्चे की तरह, जिद्दी बालक की तरह जिद पकड़ ली कि पहले मुख्यमंत्री बनाओ फिर हम ठीक कर देंगे। अब लोग भी सोचने लगे कि भाई प्रदूषण ठीक करना है तो मुख्यमंत्री तो बनाना पड़ेगा। उन्होंने चुनावी वादा किया, मुख्यमंत्री बनाओ। मैं आपको एक शुरू का बयान सुनाता हूं और उनके सबसे खासम खास Raghav Chadha का बता रहे हैं चुनावी वादे के बारे में, बयान सुनिए।
It is going to find a significant mention even in our manifesto. We will deal with air pollution. We will defeat air pollution.
अब केजरीवाल को तो प्रचंड जीत मिल गई, जनता ने उन्हें जिता दिया, माने इससे अधिक सीटें तो कभी किसी को मिली ही नहीं, इतनी सीटें मिल गई। अब केजरीवाल जी क्या करें? अब वो तो जिद्दी बालक की कहानी आपको सुनाई ना। अब उन्होंने दूसरी जिद पकड़ ली, उन्होंने इसका सारा ठीकरा प्रदूषण का कहां फोड़ दिया? पंजाब की जनता और दूसरे राज्यों पर फोड़ दिया। बोले पंजाब से सब कुछ फैल रहा है। अब पंजाब की कहानी फिर बीच में आ गई दोस्तों, तो आपको एक छोटा हिस्सा पंजाब का भी सुनाता हूं, सुन लीजिए।
दिल्ली के लोग परेशान हो चुके हैं पोल्यूशन से।
पंजाब से ये सारा धुआं आता है अपना।
अब तो बहाना तो बदल गया ना दोस्तों, चीजें तो बदल गई। अब दिल्ली का मालिक बनने से होगा क्या? अब लोगों को बोलने लगे कि भाई पंजाब से ही हो रहा है, पंजाब से सवाल पूछने लगे, पंजाब में नए-नए ढोल पीटने लगे और एकदम से आप यकीन नहीं मानेंगे, स्पेसिफिक टाइमलाइन मांग रहे थे कि पंजाब वाले बताओ, मुख्यमंत्री जी बताओ। बयान सुनिए।
हम स्पेसिफिक टाइमलाइंस चाहते हैं पंजाब सरकार से, कैप्टन सरकार से। दिल्ली की जनता स्पेसिफिक टाइमलाइंस चाहती है। आप हमें बताइए कि आप कब तक पराली जलाना बंद करवाएंगे।
अब जाहिर है दोस्तों, इस बहाने के बाद उन्होंने पंजाब में झूठा वादा भी कर दिया। झूठा वादा क्यों बोल रहा हूं ये भी मैं आपको दिखाऊंगा कि सब कुछ करेंगे, पराली जलानी नहीं पड़ेगी। पंजाब की जनता भी दिल्ली की तरह पीड़ित, समझा कि भाई यही करेगा सब कुछ, जिता दो। पंजाब में प्रचंड जीत, प्रचंड जीत दोस्तों, ऐतिहासिक जीत जिसे कहते हैं। लेकिन दिल्ली की हालत नहीं सुधरी। ये मैं आपको पिछले साल की रिपोर्ट दिखा रहा हूं। बहुत ही खराब प्रदूषण का स्तर, जैसे ये मौसम आता है एकदम से बुरी स्थिति, माने विकराल स्थिति बोल सकते हैं। और हां, पिछले साल का दिखा रहा हूं, पंजाब में पराली जलाने का काम कम नहीं हुआ, जारी रहा। अब तो जनाब फिर से जिद्दी बालक की कहानी याद कीजिए। अब इनको कुछ नया बहाना ढूंढना, कुछ नई बात कहनी। अब इन्होंने इस बात की जिद पकड़ ली कि हमको बेवजह टारगेट कर रहे हैं, दहाड़े मारने लगे। आप बयान सुनिए,
ऐसे दिखाया जा रहा है जैसे बस पंजाब और आम दिल्ली ने पोल्यूशन कर दिया सारे देश में।
देख रहे हैं ना, मजा आ रहा है ना कहानी में। अब बहाना तो कुछ नया भी चाहिए, ये तो टारगेट कर रहे हैं। बहाना ये कि ये तो हरियाणा से हो रहा है और दिल्ली को बेवजह बदनाम कर रहे हो। बयान सुनिए।
ਸੋਨੀਪਤ ਦਾ, ਪਾਣੀਪਤ ਦਾ, ਰੋਹਤਕ ਦਾ, ਕਰਨਾਲ ਦਾ, ਉਹ ਧੂੰਆਂ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਜੀ? ਇਹ ਦੱਸੋ ਜਰਾ ਬੰਦਾ। ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕਰ ਰਹੇ। ਸਾਡੇ ਵਾਲਾ ਧੂੰਆਂ ਜਿਹੜਾ ਬਾਈ ਟ੍ਰੇਨ ਜਾਂਦਾ ਉੱਥੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਲਾ ਧੂੰਆਂ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੋਂ ਐ ਨੂੰ ਮੁੜ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਦਿੱਲੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਤੋਮਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬੋਲਣਾ ਪੁੱਛੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਧੂੰਆਂ ਕਿੱਥੇ ਆ ਮਾਲਕੋ, ਦਿੱਲੀ ਦਾ ਸੱਤਿਆਨਾਸ਼ ਤੁਹਾਂ ਕਰਤਾ।
केजरीवाਲ दोस्तों बड़े चालू चीज हैं, एकदम से थक हार गए। लोग भी समझ गए कि ये इस आदमी का इरादा ठीक नहीं है। तो इन्होंने आखिरकार ये वादा किया कि अगले साल, अगले साल भगवंत मान के साथ किया था कि लोगों को परेशानी नहीं होगी, हम काम करेंगे। आखिर कब तक बहाना बनाएंगे? तो ये पिछले साल का आपको बयान सुना रहा हूं, सुन लीजिए।
निकालेंगे, बेलर्स भी लेके आएंगे, हैप्पी सीडर भी लेके आएंगे, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन की जरूरत है वो भी करेंगे। सारी चीजों के ऊपर काम अभी पैरेलली चल रहा है। अगले साल अगले सीजन में आपको ये तकलीफ होनी नहीं चाहिए।
इसमें तो अगला अगला सीजन ही होगा टाइमलाइन में, लेकिन हम।
देख रहे हैं ना। लेकिन आप अच्छी तरह भली भांति समझ लीजिए दोस्तों, जो भी दिल्ली एनसीआर में रहते हैं, केजरीवाल ने ये बात कही जरूर, किया कुछ नहीं। वो सिर्फ चुनावी मोड में इधर उधर इधर उधर घूमते रहे, दिल्ली के लिए कोई काम नहीं किया, कोई पॉजिटिव काम नहीं किया। प्रदूषण फिर बढ़ने लगा, मौसम तो आ गया, अब वो क्या करें? तो फिर से वो नया बहाना लेकर आ गए। और जानते बहाने कैसे, मैं आपको अभी दो बहाने सुनाऊंगा, इसी सीजन का है क्योंकि दिल्ली की स्थिति खराब है। इनके एक मंत्री atishi ने नया बहाना यह प्रस्तुत किया कि सरकार के पास तो कोई डेटा ही नहीं है जिससे पता चले कि कहां से कितना पॉल्यूशन होता है। आप सुनिए ना,
रोड डस्ट से होता है, कोई कहता है व्हीकुलर पोल्यूशन से होता है, कोई कहता है पराली जलने से होता है, लेकिन कोई भी आधिकारिक डेटा मौजूद नहीं है जो ये बता पाता है कि कितना पोल्यूशन कौन से सोर्स से होता है।
देख रहे हैं ना, शायद इन्हीं के लिए ये लोकोक्ति बनी है कि पूरी कहानी राम कहानी खत्म हो गई, पता ही नहीं चला सीता किसकी बेटी है। ये हाल है। लेकिन मैंने atishi के झूठ का पर्दाफाश भी किया है और एक मैंने शॉर्ट वीडियो बनाया दोस्तों, मेरे शॉर्ट चैनल को जरूर देखिएगा, Harish Burnwal शॉर्ट्स। उस पर आजकल मैं बड़ा क्रिएटिव, सिर्फ 50-55 सेकंड के भीतर बहुत अच्छी अच्छी कहानियां बना रहा हूं। तो लिंक नीचे है, आप इसको जबरदस्त तरीके की कहानियां आपको मिलेंगी। इनको, इसको आप सब्सक्राइब कीजिए, लोगों तक भेजिएगा भी। इसमें atishi मार्लेना की कहानी मैंने दिखाई है। लेकिन इसके बाद दोस्तों, atishi के बाद एक और बहाना ढूंढ लाया, और ये कल का बयान है जो मैं आपको सुना रहा हूं। केजरीवाल ने अपने पर्यावरण मंत्री गोपाल राय इनको उतार दिया और दो नए राज्यों की एंट्री हो गई। कैसे कहानियां आगे बढ़ रही हैं आप उसको धीरे-धीरे समझने का प्रयास कीजिए। और दो राज्य कौन है? यूपी और राजस्थान। जानते हैं क्या कह रहे हैं? ये कह रहे हैं कि यूपी, हरियाणा और राजस्थान, यहां की डीजल बसें दिल्ली आती हैं और इसी से प्रदूषण फैल रहा है। बयान सुनिए,
लेकिन दिल्ली में उत्तर प्रदेश से, हरियाणा से, राजस्थान से, चारों तरफ से जो बसें आ रही हैं वो सारी डीजल की बसें हैं, सारा धुआं फूंक रही हैं और उससे प्रदूषण का स्तर बढ़ रहा है।
देख रहे हैं ना, केजरीवाल ने अपने दो बहाने उतार दिए, दो बहानेबाज मंत्रियों को उतार दिया और उसी के जरिए प्रस्तुत कर रहे हैं कैसे कहानियां आगे बढ़ रही हैं। ये जनाब पचास साल तक आप दिल्ली का मालिक बना दीजिए, ठीक नहीं होगा, मैं लिख के दे सकता हूं। ये कर ही नहीं सकता, इसकी आदत नहीं है, ये करना नहीं चाहते, ये सिर्फ अराजकता। आप भारत का प्रधानमंत्री सब कुछ दे दे तो ये बोलेंगे यूएन की वजह से हो रहा है, यूएन का प्रधानमंत्री बनाओ, ये कुछ भी कह सकते हैं। और इसीलिए दोस्तों ये, और ये जो कह रहा हूं, क्यों कह रहा हूं, क्योंकि ये कोई सकारात्मक कदम नहीं उठाते। इनका आप पूरा पैटर्न देखिए, कभी ये ऑड इवन करके कुछ रोक देंगे, कभी कंस्ट्रक्शन रोक देंगे, मतलब सिर्फ रोकना, नेगेटिव जिसको बोलते हैं। और इसीलिए इस बार भी प्रदूषण विकराल होने पर कुछ और रोकने का ऐलान कर दिया है, प्लान कर दिया। पहले तो पराली कहते थे, अब ये डीजल बस बता रहे हैं। मगर केजरीवाल ने दोस्तों जो बात छिपा ली वो मैं आपको दिखा देता हूं, और वो भी डेटा के जरिए। मैं जो बात बता रहा हूं उसके लिए आपको रिपोर्ट दिखा रहा हूं। आप देखिए, पंजाब में आज भी पराली जलाने का रिकॉर्ड टूट रहा है, जिसकी वजह से पहले केजरीवाल कहते थे कि पराली से, पंजाब की पराली से ये प्रदूषण फैलता है, जिसके लिए कितने दावे किए। मेरे पास कम से कम दर्जनों बाइट हैं दोस्तों इस तरह की, लेकिन वीडियो बड़ा होने की वजह से मैं उसे दिखा नहीं रहा और रिपीट भी लगेगा आपको, इसीलिए नहीं दिखा रहा। पंजाब में ये स्थिति है। और पंजाब की तो बात ही छोड़िए, जो मुख्यमंत्री भगवंत मान का अपना इलाका है, वहां पर भी पराली जलाने के मामले बढ़ रहे हैं। लेकिन केजरीवाल जी को तो काम करना नहीं, उनको तो जिद्दी बालक की तरह बहाने बनाने हैं और वो बना रहे हैं।
अब केजरीवाल वाला हाल दोस्तों mahua moitra का भी है, जो कैश फॉर क्वेरी स्कैम में फंसी हुई है। अब इस कहानी में मैं बहुत वीडियो बना चुका हूं, इसलिए बहुत संक्षिप्त में जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है वो दिखा रहा हूं। इस मामले में mahua moitra ने आखिरकार मान लिया है कि उन्होंने उद्योगपति Darshan Hiranandani से गिफ्ट लिया। उसमें लिपस्टिक और बहुत सारी चीजें हैं जो वो बता रही हैं, तो मान रही हैं कि गिफ्ट तो लिया है। mahua moitra ने यह भी मान लिया कि उन्होंने संसद की वेबसाइट का लॉगिन और पासवर्ड दिया था। लेकिन, लेकिन आगे बढ़िए, बहाने उस जिद्दी बालक की तरह। लेकिन जब संसद की एथिक्स कमेटी ने mahua moitra को 31 अक्टूबर को पेश होने के लिए कहा तो महुआ ने नए-नए बहाने बनाने शुरू कर दिए। और गजब है, आप इनका तर्क सुनेंगे ना, आप हैरान हो जाएंगे। उन्होंने बहाना बनाया कि पहले Darshan Hiranandani के साथ उन्हें सवाल जवाब करने दिया जाए, पहले मैं क्रॉस क्वेश्चनिंग करूंगी, उसके बाद ही सारी चीजें होंगी। पहला। दूसरा, मैं महत्वपूर्ण बहाने दिखा रहा हूं, दो ही दिखा रहा हूं कि महुआ ने कहा कि 5 नवंबर से पहले वो खाली नहीं है, इसीलिए पेश नहीं होने हो सकती। लेकिन संसद की एथिक्स कमेटी ने जब देखा उनकी चिट्ठी को तो कहा ठीक है यार, 2 दिन और दे दो, और उन्हें 2 तारीख को फिर बुलावा भेजा और कहा कि अब और ज्यादा समय नहीं दिया जा सकता, क्योंकि mahua moitra जिस प्रकार से खुद संसद के बाहर एक्सेप्ट कर रही है, अपने आप में बड़ा गंभीर मामला है दोस्तों। और कितना गंभीर है इस पर मैं आपको बता चु-, चुका हूं। और इसीलिए संसद की एथिक्स कमेटी ने यह फैसला किया कि अब कोई बहाना नहीं चल सकता है। और उन्होंने कैसे कैसे बहाने बनाए मैंने आपको दिखाया है कि हम बाकी सांसद भी देते हैं, हम भी देते हैं। भाई किसी उद्योगपति को देता है क्या? और ऐसा उद्योगपति जिसके हित आपस में टकराते हों और जिसके सवाल दूसरे उद्योगपति को टारगेट करते हों, ये बहुत गंभीर मामला। और संसद की चीज विदेशों में लॉगिन और पासवर्ड कोई खोल रहा है, ये कोई छोटा मामला नहीं है। और इसीलिए mahua moitra बुरी तरीके से फंस चुकी हैं। और अब ये सवाल भी उठ रहा है कि mahua moitra के पास टीवी चैनलों को इंटरव्यू देने के लिए वक्त है, लेकिन एथिक्स कमेटी के पास जाने के लिए समय नहीं। और इतना ही नहीं, मैं तो ये भाजपा वालों को एक बात और कहूंगा कि ये भी चेक करना चाहिए और ये सवाल उठाना चाहिए कि क्या जिस समय संसद की एथिक्स कमेटी उन्हें एक पर्टिकुलर मामले में जांच के लिए बुला रही है, तो वो क्या बाहर इस तरह से इंटरव्यू दे सकती हैं? क्योंकि मुझे जो जानकारी है, अगर संसद की कार्यवाही हो रही होती है तो सरकार भी नई घोषणा बाहर नहीं कर सकती, कोई भी नहीं कर सकता, क्योंकि वो शायद संसद का एक अपना विशेषाधिकार होता है। तो ऐसे में जब संसद की एक कमेटी जांच कर रही है तो mahua moitra वहां गए बगैर बाहर दे रही है बयान, इंटरव्यू दे रही है, तो इस बात की जांच करनी चाहिए कि ये गलत है या नहीं है। लेकिन mahua moitra की दोस्तों मुश्किल इस समय बहुत बड़ी है, क्योंकि Nishikant Dubey ने उनके खिलाफ एक सबूत भी सार्वजनिक कर दिया है, और वो भी पूरा का पूरा। ये हिस्सा देखिए, इस ट्वीट को देखिए, इसका एक छोटा हिस्सा मैं दिखा रहा हूं आपको पढ़ के कि यह उनके होटल का बिल है जो हीरानंदानी ने दिया 2018 में, जब वो बंगाल विधानसभा की सदस्य थी। उन्नीस, 2019 के बाद का लेखा जोखा तो कमेटी लेगी। आप सोच रहे हैं किस तरह की चीजें हैं, क्या-क्या चीजें इनके, इनसे जुड़ी हुई सामने आ रही हैं। तो कुल मिलाकर दोस्तों, केजरीवाल और mahua moitra ये दोनों ऐसे नेता उस जिद्दी बालक की तरह जिनको बहुत जल्दी पद, पैसा, पावर सब कुछ चाहिए, और इसीलिए ये उटपटांग हरकत करते हैं। लेकिन इसी चक्कर में इन्होंने जो काम किया है, जो हरकत की है, वो उसमें ये फंस गए और एक झूठ से बचने के लिए लगातार झूठ बोलते हैं, बहाने बनाते हैं। और इसीलिए मैंने आपको उस जिद्दी बालक की तरह कहानी सुनाई जिसका एंड कैसा होगा वो मैंने आपको दिखाया है, जिसमें जनता और इस सिस्टम को ही आखिर में पीसना है। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये कहानी पसंद आई होगी। लेकिन एक ज़रूरी सूचना आपको देनी है, और वो सूचना ये है दोस्तों कि मैंने देखा कई सारे कमेंट्स में और कई लोगों ने मुझे आ, भेजा भी है कि मेरे नाम से कुछ लोगों ने सोशल मीडिया के हैंडल बना लिया, उसमें ट्विटर अकाउंट, फेसबुक अकाउंट या फिर आ, क्या नाम है व्हाट्सएप या अलग-अलग चीज़ें बना ली हैं जिसमें मेरी ही तस्वीर को लगाकर और नाम के आगे पीछे कुछ लगाकर उन लोगों ने ऐसा किया है जो आपको डायरेक्ट मैसेज भेजने के लिए कहते हैं। ये कहते हैं कि आप विजेता हैं, आपका कमेंट चुना गया है, और फिर वो मैसेज के ज़रिए उटपटांग डिमांड करते हैं। तो दोस्तों आप सतर्क रहिए, डिजिटल युग है, जो कुछ भी दिखता है वो मैं खुद बोलता हूं। तो इस तरह की चीज़ें ना मैंने कभी की ना मैं कभी करूंगा, तो आप बहुत सतर्क रहिए। ये सिर्फ बदनाम करने की साजिश है, पैसे ठग लेने की कोशिश है, तो आप सतर्क जरूर रहिए।
मैं जो कुछ भी कहूँगा खुद कहता हूँ और मैंने इस तरह की कभी कोई डिमांड नहीं की, कुछ नहीं कहा। तो आप प्लीज़ सतर्क रहिए, वरना इसमें जरा सा इस फ्रॉड में अगर फंस गए तो बड़ा नुकसान हो जाता है। मैंने लोगों को देखा है, तो आप ज़रूर सतर्क रहिए, ये मेरी आप सबसे गुजारिश है। बहुत बहुत धन्यवाद। पहले की तरह दोस्तों इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कीजिए, लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों। लाइक करने से ये वीडियो लोगों तक पहुंचता है, फिर उसका असर भी होता है और यूट्यूब फिर उसे आगे भी बढ़ाता है। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।